तो ये हमारी सात्विक nenua ki sabji जो कि बहुत ही टेस्टी है और बहुत ही कम मसालों में बन जाती है। तो यहाँ पे हमारे पास है नेनुआ जो कि है दो किलो और इस नेनुए को हमने अच्छी तरीके से छील लिया है। इधर ऊपर और नीचे के भाग को काट लिया है। छील लेने के बाद ये डेढ़ किलो नेनुआ आपको मिलेगा। आप इसे अपने मन चाहे शेप में काट सकते हैं। इस नेनुए को मैं छोटे-छोटे शेप में इस तरीके से काटता हूँ। आप चाहें तो इस तरीके से इसे लंबे शेप में भी काट सकते हैं। किस तरीके से आप इसे काटना है ये आपके ऊपर है। यहाँ पे एक कढ़ाई में हम चार छोटे चम्मच घी का लेंगे और इस घी को अच्छी तरीके से हम गर्म करेंगे। और गर्म करने के बाद पहले हम इसमें डालेंगे जीरा। जीरा को चिटकने देंगे, फिर इसमें हम डालेंगे राई को। तो ये है राई, हम इसे डाल देते हैं। और इसके साथ ही हम यहाँ पे डालेंगे कटा हुआ अदरक। अदरक डालने के बाद हम इसमें डालेंगे हरी मिर्ची। तो ये हरी मिर्ची है। इसे डालने के बाद अच्छी तरीके से हमें मिक्स करना है, मिला देना है। और इसके बाद हम इसमें डालेंगे ढेर सारा करी पत्ता। आप चाहें तो करी पत्ते को छोटे टुकड़ों में काट कर भी डाल सकते हैं। recipe की इंग्रेडिएंट लिस्ट आपको वीडियो के लास्ट में या डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तो अच्छी तरीके से इसे चला लेने के बाद हम इसमें डालेंगे हल्दी। हल्दी इसमें ऐड कर देंगे और हल्दी को कुछ देर के लिए अच्छे से पका लेंगे। और इसके बाद हम इसमें डालेंगे कटा हुआ नेनुआ। नेनुआ डालने के बाद इसे आप अच्छी तरीके से मिक्स कर लीजिए, मिला लीजिए। करीबन दो मिनट तक इसे चलाएंगे हम, जिससे कि सारी चीज़ें आपस में अच्छी तरीके से मिल जाए। और फिर इसके बाद हम इसमें नमक ऐड करेंगे। तो दो मिनट हो गए हैं, नमक ऐड कर देते हैं। नमक डालने के बाद नेनुआ ढेर सारा पानी छोड़ेगा। अच्छी तरीके से इसे मिला लेंगे। तो आप देख सकते हैं नेनुआ जो है वो पहले से करीबन आधा हो चुका है और इससे पानी भी निकलने लगा है। अब हम इसे ढक के पकाएंगे। तो हम इसे दस मिनट के लिए ढक देते हैं और आप देख सकते हैं ढेर सारा पानी। इसका ढक्कन हटाएंगे, एक बार हम इसे अच्छी तरीके से चला लेंगे और पाँच मिनट के लिए हम इसे फिर से ढक देंगे। तो करीबन पंद्रह मिनट तक हमें इसे ढक के पकाना है, जिससे कि नेनुआ नरम हो जाए। तो नेनुआ हमारा अच्छी तरीके से पक गया है। बस आपको इसका जो पानी है, इस सब्जी का पानी है, उसे आपको सुखा लेना है। तो ढक्कन खोल के इस तरीके से हम चलाते हुए पका लेंगे और फिर हमारी सब्जी बनके बिल्कुल तैयार हो जाएगी। तो इस recipe में आपको और किसी मसाले की ज़रूरत नहीं है, बहुत ही आसानी से बन जाएगी और टेस्ट इसका बहुत ही बढ़िया लगेगा आपको। तो ढक्कन खोलने के बाद दो से तीन मिनट मैं इसे और पकाने वाला हूँ तेज़ आंच पे, जिससे सब्जी हमारी थोड़ी सी ड्राई हो जाएगी और एक्स्ट्रा पानी भी कम हो जाएगा। आप अपने हिसाब से सब्जी में जो पानी है, सब्जी की जो ग्रेवी है, उसे एडजस्ट कर सकते हैं, बस आप नमक का ध्यान रखें। तो बहुत ही आसानी से ये recipe बन जाती है, बनाना बहुत ही आसान है, कम मसालों का यूज़ होता है और इसका स्वाद आपको बहुत ही अच्छा लगेगा। तो वीडियो को लाइक, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और मुझे कमेंट में बताएं ये recipe आपको कैसी लगी। Thank you so much.